हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BHEL के शेयर के ऊपर। दोस्तों BHEL के शेयर में आज एक अच्छी क्लोजिंग देखने को मिली। मार्केट में आज काफ़ी ज़्यादा गिरावट थी, लेकिन फिर भी BHEL का शेयर पॉजिटिव में कामकाज कर रहा था और पैंसठ रुपये का लेवल भी तोड़ा शेयर ने और पैंसठ रुपये पचास पैसे तक का हाई बना के स्टॉक ने आज अच्छी क्लोजिंग दी है। लगभग एक रुपये के आसपास की तेज़ी, अ, BHEL के शेयर में देखने को मिली है। दोस्तों अब ये तेज शेयर सत्तर रुपये के बहुत करीब होता जा रहा है और सत्तर रुपये दोस्तों अब पक्का ये स्टॉक आने वाला है। क्या होंगे दोस्तों पंद्रह दिसंबर के इंट्राडे टारगेट्स, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस? तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, आज सेंसेक्स में करीबन डेढ़ सौ अंकों की गिरावट और निफ्टी में करीबन तैंतालीस अंकों की गिरावट थी और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स ने मात्र अट्ठावन अंकों की गिरावट करी। ये दोस्तों BHEL जो है एक मिड कैप स्टॉक है, तो मिड कैप में ज़्यादा गिरावट नहीं हुई, इसके कारण आप देख सकते हैं BHEL में भी आज एक तेज़ी देखने को मिली। और दोस्तों निफ्टी एनर्जी इंडेक्स, आपको अभी निफ्टी एनर्जी इंडेक्स पर लेकर चलता हूँ। ये देखिए दोस्तों, निफ्टी एनर्जी इंडेक्स में लगभग 0.8% की तेज़ी, मान के चलिए एक परसेंट की तेज़ी अपन को निफ्टी एनर्जी इंडेक्स में देखने को मिली है। अगर निफ्टी एनर्जी इंडेक्स चलेगा तो BHEL तो चलना ही है, क्योंकि BHEL निफ्टी एनर्जी इंडेक्स के अंदर कामकाज करता है दोस्तों। प्लस अच्छी खासी वॉल्यूम्स BHEL के शेयर में देखने को मिली है। दोस्तों अब चलते हैं BHEL के वॉल्यूम सेक्शन पर। ये देखिए दोस्तों, BHEL के शेयर में लगभग अट्ठाईस मिलियन की वॉल्यूम देखने को मिली है। एक डेढ़ परसेंट की तेजी BHEL के स्टॉक में देखने को मिली है। अच्छी खासी वॉल्यूम है दोस्तों। कल फ्राइडे के सेशन में आई थिंक 25 मिलियन की वॉल्यूम थी और आज 27 मिलियन की वॉल्यूम है। वॉल्यूम इंक्रीमेंट हो रहा है और दोस्तों सेवेंटी रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक बढ़ रहा है। अब दोस्तों BHEL के चार्ट्स पर चलते हैं। ये देख सकते हैं अपन दोस्तों BHEL के चार्ट्स पर आ गए हैं। चौंसठ रुपये पचहत्तर पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। ये थोड़ी गलत क्लोजिंग है, चौंसठ रुपये अस्सी पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है दोस्तों। लगभग पचासी पैसे ते, की तेजी स्टॉक में देखने को मिली है। आज पूरे दिन भर दोस्तों एक स्टॉक आज कह सकते हैं पॉजिटिव में कामकाज करता हुआ देखने को मिला। आज मार्केट के खुलने के बाद भी ये पॉजिटिव में था और पूरे डे आउट, पूरे डे, पूरे दिन के दौरान ये एक तेज़ी में कामकाज करता हुआ देखने को मिला। लगभग दोस्तों बारह बज के पैंतालीस मिनट में इसने अपना हाई लगाया था और आज का हाई दोस्तों पैंसठ रुपये पचपन पैसे का है। काफ़ी बड़ा हाई है दोस्तों। और क्लोजिंग मिली अपन को चौंसठ रुपये अस्सी पैसे की। लगभग अपने हाई से साठ पैसे नीचे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है, क्योंकि दोस्तों मार्केट उस समय इन ग्रीन कामकाज कर रहा था और अभी मार्केट में आज लगभग 45 अंकों की गिरावट आई है निफ्टी में और सेंसेक्स में करीबन डेढ़ सौ अंकों की गिरावट आई है। ओवरऑल दोस्तों इसका चार्ट आज काफ़ी पॉजिटिव रहा। अब दोस्तों BHEL में सेवेंटी रुपीज़ के टारगेट्स इनकमिंग है दोस्तों। ज़्यादा नहीं, आपको पंद्रह से बीस सेशन का इंतजार और करना है। BHEL का स्टॉक सत्तर रुपये के अस्सी रुपये भी क्रॉस कर जाएगा। अब दोस्तों BHEL के स्टॉक में एक भी नेगेटिव नहीं है। अब BHEL का स्टॉक सीधे दोस्तों हेड कर रहा है सत्तर रुपये की तरफ, क्योंकि दोस्तों इसके रिजल्ट बुरा है।
स्टॉक में गिरावट आई। और दोस्तों एक बॉटम बना लिया स्टॉक ने, मैं बार बार बोल रहा हूँ फिफ्टी सेवन रुपीज़ का। फिफ्टी सेवन रुपीज़ से दोस्तों ये स्टॉक नहीं रुका है। फिफ्टी सेवन रुपीज़ का लेवल नहीं तोड़ा इसने। फिफ्टी सेवन रुपीज़ का लेवल टच करने के बाद स्टॉक में लगभग सात रुपए की तेज़ी आ गई है फिफ्टी सेवन से दोस्तों, और अभी सिक्सटी फोर रुपीज़ के आसपास स्टॉक कामकाज कर रहा है। काफ़ी अच्छी क्लोजिंग है दोस्तों आज की भी, और मार्केट के अकॉर्डिंग तो दोस्तों काफ़ी बेहतर क्लोजिंग है, क्योंकि मार्केट आप देख सकते हैं लगभग डेढ़ सौ अंकों की गिरावट सेंसेक्स में थी, तो काफ़ी अच्छी क्लोजिंग है। अब इंट्राडे लेवल की बात करते हैं दोस्तों, जिसने भी दोस्तों चौंसठ रुपये पचहत्तर पैसे पर बाइंग करना चाहता है कल, तो दोस्तों आपको फाइनल स्टॉप लॉस लगाना है, जो कि आज का लो है तिरसठ रुपये चालीस पैसे का। तिरसठ रुपये चालीस पैसे का दोस्तों आपको फाइनल स्टॉप लॉस लगाना है। और दोस्तों पहला रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो दोस्तों कल का हाई यानी sixty five rupees fifty five पैसे का आपका फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल होगा, और सेकंड रेजिस्टेंस लेवल होगा सिक्सटी सिक्स रुपीज़ थर्टी पैसे। अगर ये दोनों लेवल टूटते हैं तो स्टॉक में लगभग दोस्तों सिक्सटी एट रुपीज़ के लेवल रीच होंगे। और दोस्तों I think so market में एक पुल बैक आएगा, और ये पुल बैक बीएचएल के स्टॉक को सत्तर रुपये तक लेके जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सत्तर रुपये तक लेके जाएगा। अब स्टॉक में दोस्तों कुछ भी नेगेटिव नहीं रहा है, अब स्टॉक एक नई तेज़ी दिखाएगा और सत्तर रुपये का लेवल आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। और दोस्तों इंट्राडे में जैसा मैंने आपको कहा है कि स्टॉप लॉस लगाना होगा सिक्सटी थ्री रुपीज़ का, सिक्सटी थ्री रुपीज़ फोर्टी पैसे का। ये स्टॉप लॉस दोस्तों ध्यान में रखें, सिक्सटी थ्री रुपीज़ फोर्टी पैसे का इंट्राडे बेसिस पर एक फाइनल स्टॉप लॉस लगा के रखे दोस्तों। काफ़ी अच्छा दोस्तों चार्ट नजर आ रहा है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।